तो आपने स्क्रीन पे दिखाई होगा AI का प्लेटफॉर्म जो गूगल ने लॉंच किया है, जब चार्ट जीपेटी आया था, तब बहुत सारे लोग कहे रहे थे कि अभी गूगल ये कौन देखेगा, गूगल अभी पीछे चला है, उसने अपना खुद का एक AI प्लेटफॉ लॉंच के आये, बाट गूगल भूलके, यहाँ पर आज हम यही बात करने वाले कि इसको कैसे यूज़ करें, और इसके बेनिफिड क्या होगे, और आप इसका बेनिफिड कैसे उठा सकते हैं, तो सबसे पहले हम सिखेंगे कि इसको यूज़ कैसे करें, आप मेरे चानल पर लिए बेल आइकान का बटन भी प्रेस कर दिए, तो देखते हैं कि यह गूगल का AI बोट क्या है, आपको गूगल सर्च इंजिन में आना है, और आपको यहाँ पर बार्ट.google.com यह सर्च करना है, यह सर्च करने के बाद इसका पहला ही वेबसाइट आजाता है, यहाँ पर लॉगिन कर दिया है, आप भी इसको अपने जीमेल से या आपको कोई अधर मेल होगा, तो यहाँ से सिंप्ली आप लॉगिन कर सकते हैं, लॉगिन की प्रोसेस एक्टम इजी है, आपको सिर्फ साइन अप बोलना है, और यहाँ पर मेल आईडी और आपका पासवर्ड डाल क इसको लॉगिन कर देना, आपको जीमेल होगा, तो यह डायरेकली इसको ले लेता है, और यह लॉगिन हो जाता है, अभी हम यहाँ पे आ गए, अपने गूगल के AI प्लैटफोर्म पे, जो चैट बूट बोलके है, जैसे आपने चैट जीपिटी यूज किया था, वहाँ पे यहाँ पे देखिए, आप नीचे देख रहे होगे कि एक सर्च बार है, एंटर अप्रमोट हीयर, यहाँ पे आपको आपका क्वच्चन यहाँ पे पूट करना है, आपकी कौनसी भी लाएंगे जो आप यहाँ पे आराम से इसको सर्च कर सकते हैं, तो चलो मैं आपको दिख इन्फरमेशन हिंदी, यह वर्ट सर्च किया है, अभी मुझे यह हिंदी में चाहिए, यह देखो, आप देख रहे होगे कि यहाँ पे शेयर मार्केट की पूरी तलसे इन्फरमेशन यहाँ पे आ गई है, और यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ कि यहाँ जो राइट कि इन्होंने सबसे अच्छा प्लैट फॉरम है कि यह इन्होंने ओफियार आपकोंनी दिया, यह आ पर क्लिक किईए, शेयर լातार यह इन्हों कार्णे उप्पर वाक्र्प्र प्रोपरैश्णरी कि यह इतना प्रोपेशनली हे कि यहाँ पर जो प्लैट्फॉरम दिया है, यहाँ पर वो सरनता से यह यहाँ पड़ता है यानि आप अडियों की तरह भी इसको सुन सकते हैं इसको आप कॉफी पेस्ट करके सेव भी कर सकते हो अभी मैं आपको सब्सक्राइब करके दिखा दो अभी यहाँ पर डालनेंगे पी दिवाली अब यह सर्च कर रहा है यह देखो यहाँ पर इन्होंने जो हैपी दिवाली यानि जो फेस्टिवल के जो कोर से ओ भी यहाँ पर दिये आप यहाँ पर ब्लॉगिंग करते होगे तो यहाँ से आप कॉपी पेस्ट करके आप अपने ब्लॉग को भी रैंक कर सकते हैं क्योंकि जनरली जो फेस्टिवल होते हैं वहाँ पर यह से इमेजेस यूज होते हैं तो आप यहाँ पर यह यूज कर सकते हैं यहाँ पर बहुत बोड एक्टिविटी बोल के बोड एक्टिविटी थोड़ा सा सेटिंग होता है आप एक बार देखेंगे तो आप समझ आओगे कि इसको कैसे हैंडल करना है आप इसको सेव भी कर सकते हैं और जो रिसेंट जो ऑफ्षन दिया है यहां पर आप रिनेम भी कर सकते हैं और ये हिस्ट्री आपके कंटिनुर रहती है जब तक आपने आटो डिलीट या आप खुद से डिलीट नहीं करते हैं तो यह इन्हों ने दिया एकम सिंप्ली अगले वीडियो में हम देखेंगे कि यह यूटुबर्स के लिए ब्लॉगर्स के लिए और अर्णिंग के लिए कैसे काम करता है तो मिलेंगे अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्ते